नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो देखते हैं आज कुछ important questions Indian freedom struggle के बारे में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन सभी इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में काफ़ी बार आ चुके हैं, तो इसलिए जो है ये आप याद कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, जिससे कि आपको बाद में दिक्कत ना हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष किस अधिवेशन में चुने गए थे? तो बेलगांव अधिवेशन में 1924 में हुआ था। और महात्मा गांधी केवल एक बार ही अध्यक्ष बने हैं कांग्रेस के, और वो बने हैं बेलगांव अधिवेशन में 1924। ठीक है, 1924 से पहले कौन सा आंदोलन हुआ था दोस्तों? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, गदर पार्टी की स्थापना कब और कहाँ हुई? तो गदर पार्टी की स्थापना कब, कब हुई थी? 1 नवंबर 1913 में हुई थी। ठीक है, और कहाँ पर हुई थी? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। सैन फ्रांसिस्को में 1 नवंबर 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। गदर पार्टी किसने बनाई थी? लाला हरदयाल ने। ठीक है, लाला हरदयाल ने इस पार्टी का निर्माण किया था, जिसका मेन मकसद था कि अमेरिका में रहते हुए Indian Freedom Struggle को एक बेस प्रोवाइड कराना और जो अमेरिका में लोग रह रहे हैं उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो चेंज करना टुवर्ड्स द कॉलोनियल पावर, जिससे कि जो भी कॉलोनीज़ बनी हुई थी ब्रिटिश की, उन सभी कॉलोनीज़ के अंदर एक फ्रीडम की आवाज़ उठ सके। ठीक है, तो इन्होंने जो है बहुत सारी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ भी एक्टिविटीज़ भी करी थी गदर पार्टी ने इंडिया के अंदर बाद में। ठीक, गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन बने? तो सोहन सिंह भकना बने थे पहले अध्यक्ष। ठीक है दोस्तों, महात्मा गांधी को केसरे हिंद की उपाधि से कब नवाजा गया? केसरे हिंद की उपाधि से महात्मा गांधी को कब, कब, कब नवाजा गया? सन 1915 में। किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम दल और गरम दल में एकता हो गई थी? तो वो था लखनऊ का अधिवेशन 1916। और इसी अधिवेशन में जो है मुस्लिम लीग और ये इंडियन कांग्रेस के बीच में भी जो है सुलह हो गई थी, इन्होंने मिलकर काम किया था। मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी? तो वो है लखनऊ अधिवेशन 1916 में ही। ये दो काम बड़े हुए थे, एक तो नरम दल मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स जो थे वो आपस में मिल गए थे, और मुस्लिम लीग और कांग्रेस भी आपस में मिल गया था, और उसके बाद ही इन्होंने मिलकर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया था। स्वशासन के लिए बाल गंगाधर तिलक ने किस संस्था की स्थापना करी? तो that is home rule league 1916 में बनाया गया था। होम रूल लीग के जो मेन संस्थापक थी वो कौन थी? एनी बेसेंट थी। तो दो पार्ट में डिवाइड था ये होम रूल लीग, एक तो जिसका नेतृत्व कर रही थी एनी बेसेंट, और दूसरा पार्ट था जो किसके अंडर में चल रहा था? बाल गंगाधर तिलक के अंडर में। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना कब और कहाँ की थी? तो 1916 में की थी, मद्रास में। ठीक, एनी बेसेंट के नेतृत्व नेतृत्व में स्थापित होम रूल लीग के प्रथम सचिव कौन थे? फर्स्ट सेक्रेटरी कौन थे? That is George Arundale. पहले सेक्रेटरी जो थे वो थे जॉर्ज जॉर्ज अरुंडेल। चलो, क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट, भर्ती करने वाले सॉर्जेंट किसे कहा जाने लगा? सॉर्जेंट मतलब कि जो है जो भर्ती करते हैं, ऐसे कौन किसको कहा गया? महात्मा गांधी को, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी ने लोगों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया था। उन्होंने भाई जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था तो जो है गांधी जी जो आइडियाज़ थे ना ब्रिटिशर्स के, उसके खिलाफ थे, वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ नहीं थे। जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था वो ना मतलब जो है उसमें गांधी जी विरोध में नहीं थे ब्रिटिशर्स के कि जो है हाँ भाई आप क्यों लड़ रहे हो। उन्होंने बावजूद मतलब जो है लोगों को प्रोत्साहित किया कि हाँ भाई आप जाओ युद्ध में भर्ती हो और इस टाइम पर जो है आपकी नीड है गवर्नमेंट को, आप उनकी हेल्प करो। क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट, साबरमती आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने की थी। महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब और कहाँ करी? तो 1916 में की थी अहमदाबाद के अंदर। ठीक है, चंपारण आने से पहले, चंपारण आने के लिए गांधी को किसने प्रेरित किया था? तो वो थे राजकुमार ने प्रेरित किया था। बिहार के किसान थे ये। चंपारण जो है समझ लो इंडिया में उनका फर्स्ट जो एक्सपेरिमेंट था, जो उन्होंने अपने आइडियाज़ प्रमोट किए थे नॉन वायलेंस के, ट्रुथ के, और किस तरीके से स्ट्रगल को आगे बढ़ाया जाए, तो जो है चंपारण जो है पहला ऐसा प्लेस था जहाँ पर उन्होंने अपना जो उनके आइडियाज़ थे उसको इम्प्लीमेंट किया और वो सफल भी हुए इस चीज़ को लेकर। चंपारण में कौन सा आंदोलन हुआ था मुझे बताइए, मतलब किस वजह से गांधी जी गए थे चंपारण में, वो मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। बहुत ही अच्छा वो इवेंट था, मतलब जिस वजह से गांधी जी को बुलाया गया बिहार के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया? तो दक्षिण अफ्रीका में। आप जानते हो भाई गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका बुलाया गया था इंडिया से पहले, वहाँ पर वो बहुत साल रहे थे और दक्षिण अफ्रीका ही वो प्लेस है जहाँ पर उन्होंने अपना जो आइडियाज़ थे वो इवॉल्व किए और वहाँ इम्प्लीमेंट भी किए और वहाँ सफल भी हुए। ठीक है, तो सत्याग्रह मतलब कि जो है ट्रुथ, ट्रुथ की जो डेफिनेशन है, जो उसका इम्प्लीमेंटेशन है, वो कहाँ पर पहले, सबसे पहले कहाँ प्रयोग किया गांधी जी ने, वो किया दक्षिण अफ्रीका के अंदर। ठीक है दोस्तों, भारत में सत्याग्रह का सबसे पहले प्रयोग कहाँ किया? चंपारण बिहार में किया गया। चंपारण का आंदोलन कब हुआ था? 1917 में, 1917 में चंपारण का आंदोलन हुआ था। चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को कौन सी प्रथा समाप्त करनी पड़ी थी? तीन कठिया, जो मैं बात कर रहा था यहाँ पर कि किस वजह से बुलाया गया था, तो तीन कठिया प्रथा थी जिस वजह से गांधी जी को बुलाया गया था। इससे ये जो प्रथा थी वो क्या थी कि सपोज जो है सौ परसेंट प्रोडक्शन हुआ खेत में, तो उसमें से एक बटे तीन भाग जो है ना वो वो टैक्स में जाएगा और दो बटे तीन भाग जो है वो किसान के पास रहेगा। ये एक रूल था जिसको, जिसका विद्रोह किया गांधी जी ने और ये ख़त्म किया गया प्रथा को। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल किसके समर्थन में की थी? तो 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूरों के हड़ताल के समर्थन में की थी। और ये वही सन है जब अहमदाबाद मिल एसोसिएशन की स्थापना हुई थी और ये हम कहते हैं कि जो है फर्स्ट मतलब माइलस्टोन था इंडिया के अंदर लेबर मूवमेंट का। ठीक है, ये स्टार्टिंग फेज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है 1918 में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले में कौन सा आंदोलन चलाया? तो वहाँ उन्होंने चलाया था कौन सा आंदोलन? कर नहीं आंदोलन, मतलब कि no tax campaign, no tax campaign चलाया था महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले में। अगर प्रोडक्शन नहीं है, अगर पैदावार नहीं है तो हम टैक्स भी नहीं पे करेंगे, ये उनका कहना था। क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट, रोलेट एक्ट कब लागू हुआ? राउलेट एक्ट जो होता है वो कब लागू हुआ? तो 19 मार्च 1919 में। ठीक है दोस्तों, जब ये आपका मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिपोर्ट ये रिफॉर्म आए थे तो उसके बाद ही रोलेट एक्ट लागू किया गया था ये इंडिया के अंदर 19 मार्च 1919 में। रोलेट एक्ट क्या है? ऐसा कानून है जिसके तहत किसी भी संदेहास्पद संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता है। उसके खिलाफ ना तो कोई अपील, ना कोई दलील और ना ही कोई वकील किया जा सकता था। ये ऐसा एक्ट था, मतलब अगर ये एक्ट लागू हुआ था उसके बाद किसी भी व्यक्ति पर संदेह है तो उसको पकड़ के जेल में डाल दो, ना तो कोई अपील सुनी जाएगी, ना ही कोई दलील और ना ही कोई वकील किया जाएगा। तो ये बहुत ही ख़राब एक्ट था जिसका विरोध सभी ने किया था। मतलब उस टाइम पे जो काउंसिल थी, ये, ये वाइसराय काउंसिल थी, वहाँ उसमें मेंबर थे, उन्होंने भी इसका विरोध किया था। इसके अलावा जो प्रोविंशियल काउंसिल्स थी उसमें भी सबने इसका विरोध किया था, लेकिन फिर भी इसको लागू किया गया। गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल कब शुरू करी थी? 6 अप्रैल 1919 में ये हड़ताल शुरू हुई थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? 13 अप्रैल को 1919 में। ठीक है, जलियांवाला हत्याकांड कहाँ हुआ था? अमृतसर में हुआ था। और ये किसके नेतृत्व में हुआ था? जनरल डायर के नेतृत्व में जलियांवाला जलियांवाला कांड हुआ था। 100 साल पूरे हो गए थे इसको 2019 में इस कांड को हुए हुए। तो आप थोड़ा इसको ध्यान से पढ़िए, इस पर क्वेश्चन पूछ लेते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड के पीछे वजह क्या थी? तो डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी हुई थी, जिसके विरोध में जो है सभी लोग वहाँ पर जो है विरोध करने लगे थे और एक सभा आयोजित की थी जलियांवाला बाग के अंदर, जो कि एक मतलब नॉन वायलेंस गैदरिंग थी, लेकिन फिर भी जनरल डायर ने वहाँ पर आए, जिसका एग्जिट गेट केवल एक था, उस गेट पे खड़े होकर चला दी गोलियाँ और जो वहाँ लोग थे सभी मारे गए। ठीक है, जलियांवाला हत्याकांड में कितने लोगों की मौत हुई? तो सरकारी रिपोर्ट के अनुसार 379, लेकिन कांग्रेस ने बताया कि हज़ार लोग से ज़्यादा मारे गए थे वहाँ पर। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था? तो वो थे हंसराज। हंसराज ने सहयोग किया था जनरल डायर का बताने के लिए कि हाँ भाई वहाँ पर लोग गैदर हुए हैं, आप जाइए वहाँ पर और हमला कर सकते हो। किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्य कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था? मतलब कि जो वायसराय की काउंसिल थी उससे कौन निकल गए थे इस हत्याकांड के बाद? शंकरन नायर निकल गए थे। ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसकी अध्यक्षता में ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की आठ सदस्य जाँच जाँच समिति गठित की थी? तो लॉर्ड हंटर के अध्यक्षता में समिति गठित हुई थी, जिसने ये जांच की थी कि यह हत्याकांड क्यों हुआ, क्या ये सही था या गलत था। किस जांच समिति का गठन ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार ने किया ने किया, उसके सदस्यों में कितने भारतीय थे? तो ये जो कमेटी बनाई गई थी इसमें कितने भारतीय थे? तो तीन भारतीय थे, आठ में से तीन लोग भारतीय थे। कांग्रेस ने किसके नेतृत्व में जलियांवाला जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए आयोग गठित की थी? तो मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में उन्होंने अपनी एक जो कमेटी बनाई थी। इस आयोग के अन्य सदस्य कौन कौन थे? मोतीलाल नेहरू और गांधी जी। ठीक है, जलियांवाला बाग किस व्यक्ति की संपत्ति थी? जल्ली नाम के व्यक्ति की संपत्ति थी जलियांवाला बाग। खिलाफत आंदोलन किसके खिलाफ शुरू किया गया था? तो मित्र राष्ट्रों के खिलाफ किया गया था, विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ, क्योंकि जब सेकंड फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ये लोग जीत गए थे, मित्र राष्ट्र मतलब ब्रिटेन फ्रांस वगैरह जीत गए थे, तो उन्होंने जो है बहुत ही एक्सप्लॉयटेटिव पॉलिसी अपनाई थी टर्की को लेकर। ठीक है, टर्की जो है वहाँ पर कैलिफ बैठे थे, तो कैलिफ की जो मतलब ये था, कैलिफ का जो मतलब वर्चस्व था कि ये मानना कि हाँ भाई कैलिफ एक ऐसी पोस्ट थी मुस्लिम्स के, मुस्लिम्स में कि वो सोचते थे कि हाँ भाई सर्वोपरि हमारे ऊपर जो है वो कैलिफ ही हैं, तो वो पोस्ट को उन्होंने मानने से मना कर दिया था। तो इसके खिलाफ ही जो है ये खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया गया था। खिलाफत आंदोलन किसके समर्थन में किया गया था? टर्की के खलीफा के समर्थन में भारतीय मुसलमानों ने आंदोलन शुरू किया था। ठीक है, टर्की के जो खलीफा थे उनके समर्थन में। पूरे देश में खिलाफत दिवस कब मनाया जाता है? तो 19 अक्टूबर 1919 में मनाया जाता है। पूरे देश में जो है खिलाफत दिवस 19 अक्टूबर 1919 में मनाया जाता है। हिंदू और मुसलमानों की संयुक्त कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने कब की थी? हिंदू मुस्लिम मिल कब मिले थे एक साथ और उन्होंने साथ में जो है जो कॉन्फ्रेंस की थी वो कब हुई थी? 23 नवंबर 1919 में हुई थी। ये जो खिलाफत मूवमेंट था और नॉन कॉपरेशन मिलके बोला गया था नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट। ठीक है, इसमें हिंदू मुस्लिम साथ में आ गए थे। नॉन कॉपरेशन मतलब कि असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1 अगस्त 1920 में शुरू हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलिए तो दोस्तों ये कुछ में मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, सारे नहीं हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जिसको पढ़ के आपको थोड़ा मतलब समझ में आएगा कि हाँ भाई जो हमने पढ़ा है उसमें से कितना हमें याद है, कितना हमारा छूट गया है और क्या हमें नोट्स में लिखना है अपने। तो अगर अच्छी लगे video please like this video, share this video, subscribe my channel. Thank you, have very nice day.